सो SCIENCE MKS में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप यहाँ पर नोटिफिकेशन देख पा रहे होंगे, ऑल इंडिया के नर्सिंग वालों के लिए नर्स सब inspector की लेटेस्ट vacancy जारी यहाँ पर हो चुकी है, जिसको लेकर पूरा अपडेट यहाँ पे जारी हो चुका है। जैसे कि आपको फॉर्म कहाँ से भरना है, किस प्रकार से भरना है, इसके अलावा यहाँ पर एलिजिबिलिटी योग्यता क्या रहने वाली है, सिलेक्शन का प्रोसीजर यहाँ पे क्या रहने वाला है, इसके अलावा यहाँ पर आपका वेतन सैलरी कितना रहने वाला है, सिलेबस क्या रहने वाला है, cut off क्या रहने वाला है, पूरा अपडेट यहाँ पे जारी हो चुका है। फॉर्म का पीस क्या रहेगा, तो चलिए वन बाय वन करके चेकआउट हम यहाँ पे कर लेते हैं। सो नर्सिंग वालों, अगर आपका भी सपना है एसआई बनना, सब inspector बनना, वो भी नर्सिंग फील्ड में, तो आप अवश्य अप्लाई करना। ये देखिए, government of India, ministry of home affair, ठीक है, ऑफिस डायरेक्टर, यहाँ की तरफ से ये vacancy निकाली गई है। और यहाँ पर सबसे बड़ी बात है कि ऑल इंडिया के विद्यार्थी अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखो, एसआई पायोनियर हो गया, स्टाफ नर्स हो गया, ठीक है, इंडिया सिटीजन, और इसके अलावा कम्युनिकेशन, ये डबल भर्ती यहाँ पे निकली हुई है। तो अगर हम यहाँ पे स्टाफ नर्स की बात करें एसआई की, तो यहाँ पर अनरिजर्व का तेरह पोस्ट है, ए डब्ल्यू एस का दो पोस्ट है, ओबीसी का सात, एस सी का छः, एस टी का एक, और टोटल ट्वेंटी नाइन आपके यहाँ पर नर्स सब inspector की vacancy रहने वाली है। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं कि कौन-कौन फॉर्म भर सकता है, कैसे आपको फॉर्म भरना है, इसका सैलरी क्या रहेगा। तो देखो, यहाँ पर आप नर्स सब inspector बनने जा रहे हो, तो शानदार पोस्ट है, तो आपका सैलरी भी शानदार रहेगा। यहाँ पर अधिकतम जो सैलरी रहेगा आपका एक लाख बारह हज़ार चार सौ मैक्सिमम सैलरी रहने वाला है। तो ये भी अपने आप में बहुत बड़ी बात है। देखो, लाइक तो बनता है, और प्लस आपको अदर अलाउंसेंस भी मिलेंगे गवर्नमेंट द्वारा, जितनी भी सुविधाएं होती है, जितने भी ऑफर होते हैं, सारे आपको यहाँ पर मिलेंगे। अब यहाँ पर आप बोलेंगे कि इसका पीस कितना लगेगा फॉर्म का, तो यहाँ पर आप देख सकते हो बहुत ही कम पीस आपका लगने वाला है। Unreserved E W S O B C category candidate require the pay examination fees two hundred, यानी कि मात्र दो सौ रुपये यहाँ पर आपका लगने वाला है। ये देखिए, और अप्लाई कैसे करना है, तो इसकी जो ये ऑफिशियल वेबसाइट है S S B R E C double T dot government dot in, इस पर लाइव आपको जाकर भी अभी हम आपको नोटिफिकेशन दिखाएंगे इसकी ऑफिशियल साइट पर, ताकि थोड़ा विश्वास आपको हो। अभी आपको प्रूफ दिखा देंगे। तो यहाँ से आपको अप्लाई करना होगा, कैसे करना होगा वो तो अभी आपको पूरा प्रोसीजर बताया जाएगा।
सो, इसके बाद आता है आपका फिजिकल कि देखो ये आपके लिए inspector की vacancy है तो इसमें थोड़ा सा आपका फिजिकल होगा। और यहाँ पर आप देख सकते हो कि कितना रहना चाहिए, जैसे कि ये डिस्क्रिप्शन में आप देख सकते हो। और आपका हाइट कम से कम यहाँ पर अगर हम बात करें तो 155 से एक सौ सत्तावन, ये देखिए for the all candidate not belong one two, और ये कुछ एरिया है उनके लिए 155 सेंटीमीटर हाइट है ना, जैसे कि आसाम हो गया, मेघालय, मिजोरम, उनके लिए 155 सेंटीमीटर हाइट होना चाहिए। और जो बाकी ट्राइबल्स एरिया में आते हैं उनके लिए 150, बाकी के लिए एक सौ सत्तावन, ये इतना सा हाइट आपका नॉर्मल होना चाहिए। और जब आप फिजिकल में पास हो जाते हो तो फिर आपका क्या होगा, रिटन एग्जाम होगा। तो रिटन एग्जाम का सिलेबस क्या रहेगा, एग्जाम का पैटर्न क्या रहेगा, वो भी देख लो। जब आप क्वालिफाई कर लोगे फिजिकल को तो उसके बाद आपका यहाँ पर कॉमन एंट्रेंस टेस्ट होगा। तो इसमें देखो तीन घंटे का टाइम आपको दिया जाएगा और 150 नंबर का पेपर रहेगा और 150 एमसीक्यूज आपसे पूछे जाएंगे। तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे और सब्जेक्ट आपका जीके, मैथमेटिक्स, रीजनिंग और आपका जनरल इंग्लिश रहने वाला है। तो ये आपके सब्जेक्ट रहेंगे। ये देखिए, तो पार्ट फर्स्ट का तो ये रहेगा, पार्ट सेकंड का इस प्रकार से रहेगा। तो मिनिमम क्वालिफाई क्वालिफाई करने के लिए देखो जनरल ओबीसी को यहाँ पर कम से कम पचास परसेंट और एस सी एस टी वालों को पैंतालीस परसेंट यहाँ पर रिक्वायरमेंट होंगे एंट्रेंस एग्जाम में। और इतना सा तो आप लेके आ जाओगे क्योंकि आपने टेलीग्राम को फॉलो कर ही रखा है, तो वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज हम डाल देंगे, लिंक नीचे दे रखा है, pdf भी वहीं पर आपको मिल जाता है। तो पहले तो आपका फिजिकल होगा, फिर आपका रिटन टेस्ट यहाँ पर होगा। तो और भी अधिक जानकारी यहाँ पर हम गेन कर लेते हैं। अब यहाँ पर बात आती है कि एज का जो रिलैक्सेशन है वो कितना होना चाहिए। तो देखो एज लिमिट तो यहाँ पर आपने देख ही लिया होगा कि 21 से 30, ठीक है, 21 से 30 रखा गया है आपका एज का लिमिट। लेकिन एज में आपको रिलैक्सेशन भी मिलेगा, जैसे कि एस सी एस टी वालों को 5 साल का एज रिलैक्सेशन मिलेगा, ओबीसी वालों को यहाँ पर 3 साल का एज रिलैक्सेशन मिलेगा। ये देखिए पूरा यहाँ पर अपडेट उन्होंने मेंशन किया हुआ है। अब इसकी ऑफिशियल साइट पर भी जाकर आपको दिखा देंगे, चलो आपको दिखाई देते हैं इसके ऑफिशियल साइट पर अपडेट, ताकि थोड़ा सा ट्रस्ट आपको हो। ओके, सो जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, ये हम इसके ऑफिशियल साइट पर आ चुके हैं, S S B R E C double T government dot in, ठीक है। तो ये इस प्रकार का एस एस बी का ऑफिशियल साइट ओपन हो जाता है। अब यहाँ पर आप बोलेंगे कि कहाँ पर है अपडेट, तो इसके लिए देखो आपको आना होगा ऊपर, आप देख पा रहे होंगे रिक्वायरमेंट का ऑप्शन, ये देखिए रिक्वायरमेंट का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा होगा, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे आप क्लिक करते हो ये इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाता है और नीचे आपको आ जाना है। तो यहाँ पर आप यूपीएससी, एसएससी और एसएसबी देख पा रहे होंगे। तो एस एस बी पे देखिए रिक्वायरमेंट पोस्ट ऑफ ये रहा सारा। तो इसमें आपका जैसे कि जितनी भी वैकेंसीज अभी निकली हुई थी ये रही आपकी नर्स सब inspector की, फार्मासिस्ट की, सारी यहाँ पर अपडेट आ चुका है। तो यहाँ पर ऑफिशियली भी अपडेट इन्होंने जारी कर दिया। अब यहाँ पर बात आती है कि अप्लाई कैसे करें। तो अप्लाई करना भी बहुत आसान है। एप्लीकेशन फॉर्म इसके स्टार्ट हो चुके हैं। बेसिकली इसकी ऑफिशियल साइट पर जहाँ पर रिक्वायरमेंट का ऑप्शन है, इसके साइड में यहाँ पर अप्लाई का ऑप्शन भी दिखाई दे रहा होगा। तो अप्लाई वाले पे क्लिक करना है। तो जैसे यहाँ पर क्लिक करते ही इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाता है, जहाँ पर जो स्टार्टिंग डेट है 21 अक्टूबर 2023 और जो क्लोजिंग डेट है यहाँ पर 19 नवंबर 2023 शो कर रखा है। तो इसके एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट है और यहाँ पर अप्लाई का ऑप्शन शो कर रखा है, तो इस पर क्लिक कर देना है। तो जैसे अप्लाई पे क्लिक करते हैं ये इस प्रकार का रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओपन हो जाता है। तो अब यहाँ पर रजिस्ट्रेशन आईडी, पासवर्ड और ये जो कैप्चर है ये आपको फिलअप कर देने हैं और लॉगिन हो जाना है। तो सबसे पहले तो यहाँ पर क्या करना होगा, रजिस्ट्रेशन करना होगा और जब रजिस्ट्रेशन हो जाएगा उसके बाद फॉर्म यहाँ पर फिलअप करना होगा, पेमेंट करना होगा, प्रिंट आउट निकाल लेना है। ये इस प्रकार से यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। एप्लीकेशन फॉर्म शुरू हो चुके हैं। सो इस तरीके से फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। अब यहाँ पर देखो नोटिफिकेशन में क्या क्या मेंशन किया हुआ है एलिजिबिलिटी को लेकर, योग्यता को लेकर। तो चलिए उसको चेकआउट यहाँ पे कर लेते हैं। ये सभी के लिए यहाँ पे दे रखा है, जैसे कि S I pioneer, S I यहाँ पर और भी है कम्युनिकेशन और S I staff nurse female, ठीक है। तो एज लिमिट 21 से 30 रखा गया है, बाकी इसमें एज का रिलैक्सेशन भी रहने वाला है। तो यहाँ पर ten plus two pass out होना चाहिए साइंस स्ट्रीम से, पहला कंडीशन, ठीक है। दूसरा कंडीशन है कि should have three year diploma in general nurse midwifery institute recognise, या तो आपके स्टेट से आपका रजिस्ट्रेशन हो या फिर आपका सेंटर से रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। और इसी के साथ यहाँ पर टू ईयर का एक्सपीरियंस मांगा गया है। तो ये एलिजिबिलिटी अगर आप में है तो बेशक आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। सो प्रिय विद्यार्थियों, मैं तो आपसे यही कहूँगा कि आपको अप्लाई कर देना चाहिए। नर्स सब inspector बनने का मौका है और सैलरी भी शानदार है आपकी नंबर वन। अधिकतम यहाँ पर एक लाख बारह हज़ार चार सौ रहने वाली है। और इसमें डी अलाउंसेंस देख लो आप यहाँ पर, मनी अलाउंसेंस, वॉशिंग का अलाउंसेंस, इतना सुविधा किसमें मिलती है, किसी में भी नहीं मिलती, ठीक है। ये देखिए बहुत सारे अलाउंसेज आपको मिलेंगे इसमें, जितनी भी गवर्नमेंट की सुविधा है ना, ये गवर्नमेंट का ऑर्डर है, तो इतनी सारी सुविधा है। देखो सैलरी तो मिलेगी मिलेगी, उसके अलावा ये पेंशन वगैरह स्कीम सारा बेनिफिट आपको यहाँ पर मिलने वाला है, क्योंकि ये मिलिट्री पुलिस डिपार्टमेंट की है ना, तो इस वजह से पूरा बेनिफिट आपको मिलेगा।
अब यहाँ पर काफ़ी सारे कमेंट आ रहे थे कि सर ये कौन सी वाली वैकेंसी है, तो ये नई आई है आपके लिए, नई वैकेंसी है और ये अगेन यहाँ पर इलेक्शन के चलते इसको स्टार्ट किया गया है। तो फॉर्म अभी मैंने आपको दिखाई दिया कि फॉर्म स्टार्ट है इसके, तो जिन्होंने फॉर्म फिलअप नहीं किया फॉर्म फिलअप कर देना। और इसको लेकर कुछ डाउट अगर आपको लगता है, वैसे तो देखो pdf आपको टेलीग्राम पर मिल ही जाएगा। और बेहद खुशी की बात है कि टेलीग्राम पर दस हज़ार विद्यार्थी ने सपोर्ट किया है नर्सिंग फील्ड वालों ने, तो ये भी अपने आप में बहुत बड़ी बात है। MKsbro5 Telegram का देखो लिंक नीचे दे रखा है और यहाँ पर pdf और न्यूज़ आपको मिलती रहती है, तो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर आप फॉलो कर सकते हो।